Friends, welcome to my channel Mahila Toofan. दोस्तों, आज की मेरी video बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आज के मेरे video का टॉपिक है safalta pane ke liye अपनी personality ऐसी बनाएं कि कोई भी इग्नोर ना कर पाए। हाँ दोस्तों, तो लाइफ में सक्सेस होना है, किसी भी फील्ड में जाओ उस फील्ड में धूम मचा दो, जो भी काम करना चाहो उस काम में ऐसे लीन हो जाओ, ऐसे मतलब उसमें घुस जाओ कि डीप वर्क करो और फिर इतिहास के पन्नों में आपका नाम छप जाए। तो हाँ दोस्तों, तो चलिए जानते हैं कि हम कैसे अपना व्यक्तित्व निखारें कि हर किसी के दिल में राज करें, जहाँ जाएं वहाँ छा जाएं, जिस फील्ड में जाएं धूम मचा दें। फर्स्ट पॉइंट है, आप क्या कर रहे हो किसी को मत बताओ, क्योंकि नेगेटिव बातें बोलने के लिए लोग पहले से ही तैयार हैं, आपको दबाने के लिए पहले से ही तैयार हैं। तो आपको एक बीज बनना है। एक कहावत भी है, लोगों की आदत है दबाने की, लोगों की आदत है दबाने की, मेरी तो आदत है धरती के अंदर से सीना चीर के आने की, क्योंकि मैं एक बीज हूँ। हाँ, तो आपको एक बीज बनना है। लाइफ में क्या कर रहे हो, क्या करना चाहते हो, इससे किसी को कोई घंटा फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। तो आपकी अपनी लाइफ है, आप क्या करना चाहते हो, किस चीज़ में आपका इंटरेस्ट है, जिसमें आपको पैसे ना भी मिले तो आप निरंतर उस काम को कंटिन्यू करते रहोगे। ऐसा कोई काम ढूंढो ताकि आपको भविष्य में कोई ऐसी जॉब ना करनी पड़े जिसमें आप जाना ना चाहते हो, मजबूरी ना हो कि रोजी रोटी के लिए, दाल रोटी के लिए आपको काम करना पड़े, पैसे कमाने के लिए सिर्फ काम करना पड़े, घर चलाने के लिए। आपको काम ऐसा करना चाहिए लाइफ में जो दिन काटना नहीं, दिन को हम इंजॉय करते हुए, फील करते हुए लाइफ को जिएं। तो काम अपने फील्ड का, अपने इंटरेस्ट का चुनो जिसमें आपका दिल लगे। उसके बाद उस काम को किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं, आप खुद रिसर्च करो कि और उसकी प्लानिंग करो कि उसकी में पॉजिटिव पॉइंट क्या है, नेगेटिव क्या है, सफलता असफलता क्या है। अच्छी सी रिसर्च करके उस काम में आगे बढ़ो। किसी को भी क्या कर रहे हो बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेकंड पॉइंट है, बहुत जल्दी घबराना नहीं है, क्योंकि ऐसा होता है ना, लोग जोश में काम स्टार्ट कर देते हैं किसी को देख के, फिर बाद में उन्हें वो काम बहुत हार्ड लगने लगता है, फिर सोचते नहीं मेरे से तो नहीं हो पाएगा, अब मैं रास्ता चेंज करूँ, ये काम ही छोड़ दूँ, फिर दूसरे काम में, तो कभी लाइफ में उनके स्थिरता नहीं रहती। इसलिए कोई भी काम आप ढंग का चुनो जिसमें आपका इंटरेस्ट हो और उस काम को पूरा करो, उस काम को कंटिन्यू लगे रहो, क्योंकि कोई कितना भी किसी काम में माहिर है, अगर वो काम को कंटिन्यू नहीं करता है तो वो धीमा पड़ जाता है। जैसे एक तलवार है, उसका अगर यूज़ ना करें हम तो तलवार में भी जंग लग जाता है। उसी तरह हम लोगों का जीवन है, हम लोग का माइंड है, अगर हम उससे काम ना लें तो वो स्थिर हो जाता है। तो इसलिए आप जो व्यक्ति कंटिन्यू काम करता है, चाहे उसको नॉलेज है या नहीं, तो वो भी उस काम में माहिर हो जाता है। ये हंड्रेड परसेंट सच्चाई है। इसलिए बहुत जल्दी घबराना नहीं है। कोई भी काम चुनो तो उसमें स्थिर रहो और उसमें आगे बढ़ने की कोशिश करो और एज अ चैलेंज लो। जब तक आप चैलेंज नहीं लोगे कि ये काम मुझे करना ही है, मैं करके दिखाऊंगा, किसी को अदर को दिखाने के लिए नहीं, खुद को दिखाने के लिए, खुद से अवेयर रहने के लिए, तब तक आप जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते। इसलिए बहुत जल्दी घबराना नहीं है। एक कहावत भी है, जो पानी से नहाते हैं वो बदलते हैं लिबाज, जो पसीना से नहाते हैं वो बदलते हैं इतिहास। अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कितनी मेहनत करने के लिए तैयार हो। थर्ड पॉइंट है इंक्रीज योर कॉन्फिडेंस। हाँ, जब आपके चेहरे पे एक स्माइल होती है तो आपका फिफ्टी परसेंट काम वहीं हो जाता है। तो जब भी आपको लगे कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, किसी से बात करने में कॉन्फिडेंस नहीं, सोचते हो कि वो हमसे बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है या उन गुड लुकिंग है, तो आप अपने आप को वहाँ कम समझते हो। तो ऐसे में आप अपने चेहरे पे स्माइल रखो, क्योंकि प्रेजेंट में आपकी हालात जैसी भी है, बद से बदतर हालात है, तो उस सिचुएशन को भी आपको उस सिचुएशन में भी मुस्कुराना आना चाहिए, चेहरे पे स्माइल रखना चाहिए और अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाना चाहिए या कॉन्फिडेंस में, आत्मविश्वास में रहना चाहिए। क्योंकि अगर नरेंद्र मोदी जी जब चाय बेचते थे उस वक्त भी उनके अंदर आत्मविश्वास था और आज वो कहाँ है हम सबको पता है। तो इसलिए आपकी प्रेजेंट में हालात जो भी हो, घबराना नहीं है, अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखना है और उसी कॉन्फिडेंस से लाइफ में आगे बढ़ना है। ये जज्बा आपके अंदर होना चाहिए। फोर पॉइंट्स है, रिस्पेक्टफुल बिहेव करें। हाँ, आपका बिहेवियर बहुत लाइफ में इम्पॉर्टेंट पार्ट है personality का, व्यक्तित्व निखारने का। इसलिए अपने से छोटे से बिहेव करें, बहुत प्यार से, बड़ों से बहुत रिस्पेक्ट से। और चाहे आप ऑफिस में किसी भी पोस्ट में हो, अपने बॉस से भी बहुत कॉन्फिडेंस के साथ बात करें, बहुत अच्छा बिहेव रखें। और जो आपसे छोटे पद पे हैं, एम्प्लॉय हैं, उनसे भी आपका बिहेवियर उनके साथ भी अच्छा होना चाहिए। अक्सर होता है कि जो हमसे ऊंचे पद पे पोस्ट पे रहते हैं उनका हम रिस्पेक्ट करते हैं, जो हमसे कम पे रहते हैं उनसे हम अच्छे से बात नहीं करते हैं। तो ऐसा नहीं, आपके अंदर इंसानियत होना चाहिए। तो रिस्पेक्टफुल बिहेव आपको सबों से करना है, ये नहीं कि कहीं हम कम पोस्ट पे हैं या इनकम हमारा कम है, कोई बहुत बड़े व्यक्ति को देख लिए, बहुत बड़े आदमी को, सक्सेसफुल पर्सन को, तो वहाँ हमारा कॉन्फिडेंस लूज हो जाए। नहीं, उस समय भी हम प्रेजेंट में आपकी स्थिति जो भी है, आपके अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए, क्योंकि ये आत्मविश्वास ही आपको आगे लेकर जाता है। तो ये चीज़ आप हमेशा याद रखें और सबों से इक्वल बिहेव करनी है आपको, इस बात का भी ध्यान रखें। फाइव पॉइंट्स है मेंटेन योर लुक्स। हाँ, आप कैसे दिखते हो आपकी लाइफ स्टाइल क्या है, आपका स्टैंडर्ड क्या है, ये भी बहुत मायने रखता है। बहुत बार या कई बार हम देखते हैं कि जो हमसे ज़्यादा रिच हैं वो भी अच्छे से नहीं रहते, लेकिन जिनके पास से बहुत ज़्यादा पैसे नहीं हैं वो भी अपने आप को मेंटेन करके रखते हैं। उनके घर भी कोई चीज़ लेने जाओ तो मिल जाती है। तो कहने का मतलब उनको मनी मैनेजमेंट करना आता है, पैसे कैसे सेव करना है, कैसे खर्च करना है, ये चीज़ उनको आता है। तो वो इस चीज़ को भी मनी मैनेजमेंट भी अच्छे से कर लेते हैं, सेविंग कर लेते हैं। किसी के आगे उन्हें हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कम में भी, कम बजट में भी वो घर चला लेते हैं, अपना पॉकेट मनी चला लेते हैं। बहुत टीनेजर गर्ल्स बॉयज़ ऐसे होते हैं कि कितना भी पैसा दे दो मंथ के लास्ट में कम पड़ जाता है। तो ऐसा आपको नहीं होना चाहिए। तो अपना जो बैंक बैलेंस है या पॉकेट मनी है उसको भी मेंटेन करें। फिर अब है लुक है, लुक आपके पॉकेट मनी से, बैंक बैलेंस से बहुत रिलेट करता है। तो आप लुक्स का प्रॉपर ध्यान रखें, अच्छे कपड़े, ट्रेंड के कपड़े एक दो होने चाहिए, पहनना चाहिए। आपके शूज़ भी अच्छे होने चाहिए और हेयर स्टाइल भी अच्छा होना चाहिए, नेल, टीथ प्रॉपर आपको मतलब ड्रेसअप के साथ साथ अपने हेल्थ का और बॉडी पार्ट्स जो है नीट एंड क्लीन रखना चाहिए, पर्सनल हाइजीनिक का ध्यान रखना चाहिए। तो लुक्स बहुत मैटर करता है, क्योंकि सबसे पहले किसी पर्सन को हम देख के ही जज करते हैं कि उसका बैकग्राउंड क्या है, फैमिली बैकग्राउंड क्या है, कहाँ से आया है। उसके बाद जब वो बातचीत करता है तब हम जज करते हैं। तो इसलिए अपने लुक्स को मेंटेन करने के लिए जो भी बॉडी पार्ट्स को मेंटेन करना हो, हेल्थ वेल्थ सभी चीज़ें आपको मेंटेन करनी है, क्योंकि लुक्स फर्स्ट इम्प्रेशन ही लास्ट इम्प्रेशन होता है। तो आपका लुक्स ऐसा होना चाहिए कि पहली नज़र में ही किसी को प्यार हो जाए। <laughs> कहने का मतलब है कि अगर कोई लड़का किसी लड़की को देखने आता है तो लुक्स में आप फर्स्ट में ही सेलेक्ट हो जाओ। सिक्स पॉइंट है कम्युनिकेशन स्किल, बातचीत करने का तरीका डेवलप करें, क्योंकि इस, इस ये एक ऐसा पावर है कि किसी को भी आप कन्विंस कर सकते हो। तो अपने पेरेंट्स को कन्विंस करना हो, जब आप घर पे ही कन्विंस नहीं कर पा रहे हो तो ऑफिस में या बाहर देश दुनिया में कैसे लोगों को कन्विंस करोगे, करोगे, प्रभावित करोगे। तो कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप करना, इसलिए आपको हमेशा दोस्तों के बीच में बातचीत करना है, नए नए लोगों से मिलना जुलना है, फालतू की बातचीत नहीं, लेकिन बातचीत करने का तरीका आपको आना चाहिए। सहजता से, प्यार से बात करें, लोगों से मिले जुले, और आपके अंदर बातचीत करने का कला इतना कूट कूट के भरा होना चाहिए कि लोग आपसे प्रभावित हुए, बिन पैसे का ही आपका हर जगह काम हो जाए, अच्छे मित्र बने लाइफ में, क्योंकि सच्चे अच्छे मित्र लाइफ में होना बहुत ज़रूरी होता है। क्वालिटी को भी अपने अंदर इम्प्रूव करें। आज के video में बस इतना ही। video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।